राम राम जी। जैसा कि आपको पता है, इस मानवता के सामने खड़ी चुनौती कोरोना के समय में कटाई की एक चुनौती आज देश के किसान के सामने है। इस मामले में मैं मानता हूँ कि सरकार भी बहुत कुछ करेगी, कर भी रही है, हमने भी बहुत सुझाव दिए हैं जिन पे हमें उम्मीद है सरकार अमल करेगी ताकि किस प्रकार से कटाई की जाए, खरीद की जाए, उसमें किसान की सहायक साबित हो। मगर उसके साथ साथ सब काम सरकार भी नहीं कर सकती, हमें भी बहुत कुछ इसमें करने की आवश्यकता है। समझदारी से, सतर्कता से हम इस समय कटाई से लेकर खरीद तक की इस प्रक्रिया को संपन्न अच्छी तरह कर सकते हैं। इसमें दो तीन सुझाव मैं देना चाहता हूँ। पहली बात तो आपको ध्यान हो, जब लेबर की कमी से आज हम जूझ रहे हैं, एक समय ऐसा था बड़े बुजुर्गों के समय, तब बाहर से लेबर नहीं आता था, ना ही कोई मशीन थी, ना कंबाइन थी। उस समय आपा आपस में मिल बांट कर छत्तीस बरादरी डंगवारा जुकर जिसे क्या करते, गांव में कटाई कर लिया करते। जुकर आज भी जोड़ खोदने हो तो गांव में एक मिनट में एक हो जाए कि जोड़ खोदेंगे, जोड़ खोदेंगे, एक होके खोदेंगे। न्यू एक दूसरे की मदद करके गांव में कटाई आपा कर सके हैं। दूसरा, कटाई धुलाई के बाद अनाज को रखने की बात है, स्टोर की बात है, उसके लिए हमने सरकार से अपील करी है कि भाई गांव के स्कूलों को, क्योंकि हर गांव में आज पूरी मात्रा में स्कूलों के कमरे और जगह स्थान उपलब्ध है। अब स्कूलों की छुट्टी चल रही है, गर्मी की छुट्टी रहेगी कुछ दिनों तक, स्कूलों के अंदर गांव के गांव में किसान का अनाज रखने की सुविधा किसान को मिले, हमें उम्मीद है सरकार उस पर पालन करेगी। तीसरा, अपनी खुद की सावधानी बरतने के लिए हमें एक दूसरे से सावधानी तो बरतनी है, कोई नया आदमी आए तो उससे भी एक डिस्टेंस मेंटेन करना, मगर साथ ही साथ मास्क, और मास्क नहीं हो तो हमारे तो बड़े बुजुर्ग मास्क दे के गए, जुकर गामा में अपना डाठा बांध ले हैं, अपने जो है पढ़ने पढ़ने को आगे मुंह के आगे करके डाठा फेर दे हैं गांव में, नो अपना वह डाठा मास्क है। आज अमेरिका उसको मास्क कह रहा है।